सबसे पहला वर्ड है मेरी तबियत पहुत खराब है अनवाजित तावान अनवाजित तावान एक और तरीका है उस तरह से भी बोल सकते हैं अनवाजित मरीद मरीद बोलते हैं तबियत का और तावान भी बोलते हैं तबियत को अनवाजित तावान अनवाजित मरीद क्यूं र रही हो लेसिंती यम्की फटन रोना को अगर वहीं आप लड़का के लिए बोली तो कीसे दिल्ले वर सकते हैं मीता या आप बोल सकते हैं मीता एंता जवाच मीता बोल सकते हैं या मीते लगा सकते हैं इंत जवाज का मतलब होता है साधी करोगे मीते इंत जवाज तुम कब साधी करोगे यहां दखो दोस्तो पानी चालू करो इफ्ता मोई सक्कल मोई यहां आप देख सकते हैं मोई भी बोलते हैं और कहीं कहीं अर्ब कंट्री में मोई बोलते हैं, और कहीं कहीं बोलते हैं माई, इफ्ता मोई, इफ्ता का मतला होता है चालू करना, सक्कल का मतला होता है चालू करना, इफ्ता मोई और सक्कल माई, आप बोल सकते हैं मोया, इफ्ता मोया, सक्कल मोया, पानी बंद करो, सक्कर मो यहां बोल सकते हैं सक्कर मोई या सोक्कर माई पानी बंद करो सक्कर का मतलब होता है बंद करना मोई या मोया का मतलब होता है पानी तुम क्या सोच रहे हो सुनो फक्कर इंते या बोल सकते हैं इंता सुनो फक्कर फक्कर का मतलब होता है सोचना सुनो का मतलब होता है क्या इंत का मतलब होता है तुम सुनो फक्कर इंते या बोल सकते हैं इंता सुनो फक्कर मैं सोच रहा हूं अना फक्कर अना का मतलब होता है मैं फक्कर का मतलब होता है सोच रहा हूं अना फक्कर मैं सोच रहा हूं मैं कब आऊं अना मीते इजी अना का मतलब होता है मैं कब का मतलब होता आना अलिहिन रो, मैं का मतलब होता है अना, अलिहिन का मतलब होता है अभी, और रोह का मतलब होता है जाना, आना अलिहिन रोह, मैं अभी जाओंगा, यह उठाओ, सील हादा, सील का मतलब होता है उठाना, हादा का मतलब होता है यह, सील हादा, यह उठाओ, यह उठाओ, यह क किर्सी या कुर्सी का मतलब कुर्सी होता है सी लहाद किर्सी या कुर्सी उठाओ सब काम खतम कर दिया कुलू सुगुल खलास कुलू का मतलब होता है काम खलास का मतलब होता है खतम कर दिया, सब काम खतम कर दिया, कुलू सुगुल खलास, सब काम खतम नहीं हुआ, कुलू सुगुल मा खलास, या बोल सकते हैं, कुलू सुगुल ला खलास, या बोल सकते हैं, कुलू सुगुल मा फी खलास, ला मा फी और मा, ये सब का मतलब होता है, नहीं हुआ, कुलू स तो गुल माखला सब काम खतम नहीं हुआ है कौन बोला मीन गुल मीन का मतलब होता है कौन बोलना का मतलब होता है गुल कि कुछी से बात कर रहे हो उसे गुल मीन गुल कौन बोला मैं बोला या मैंने बोला उसे बोलते है अना गुल अना का मतलब होता है मैं या मैंने गुल का म तगिल को बोलते हैं भारी को, अखरजात वाजित तगिल, समान बहुत भारी है, समान भारी है, अखरजात तगिल, अखरजात कहीं कहीं बोलते हैं, अखरजात भी बोलते हैं समान को और कहीं अखरजात बोलते हैं, अखरजात तगिल, समान भारी है, अखरजात बोलते हैं समा को माफी बोलते हैं नहीं को तगिल बोलते हैं भारी को अखरजात माफी तगिल समान भारी नहीं है वह सोच रहा है वह फक्कर फक्कर बोलते हैं वह को बोलते हैं वह सोच रहा है हुआ फक्कर, मैं सोच नहीं रहा हूँ, आना माफी फक्कर, यह आप बोल सकते हैं, आना ला फक्कर, आना मा फक्कर, यह आप तीन चार मिला कर बोल सकते हैं, यहाँ पे है आना का मतलब मैं, माफी का मतलब नहीं, फक्कर का मतलब सोचना, मैं नहीं सोच रहा हूँ, आना माफ कर इंता मैं हाउस भॉआ हूँ यानि जो घर को देख रहे करता है न उसे बोलते हैं हाउस भॉआ करते हो इंता सुनो इस्तगुल या इंता सुनो सुगुल मैं घर में काम करता हूं अना सुगुल बेत अना का मतलब होता है मैं सुगुल का मतलब काम करना बेत का मतलब होता है घर मैं घर में काम करता हूं अना सुगुल बेत मैं टेलर हूं अना का मतलब होता है मैं खयात का मतल सुफ तसकरा का मतलब तकता हूँ जल्दी सौरी बोलो उसे अरभीम बोलेंगे सारा गुल आसिफ, कहीं कहीं पे आसिफ को बोलेंगे मालिश मालिश का मतलब भी होता है सौरी सारा को कहीं कहीं पे बोलते हैं सुरा जल्दी को कहीं कहीं पे सुरा बोलते हैं, तो आप बोल सकते हैं सुरा गुल मालिश जल्दी सौरी बोलो, तुमने सौरी क्यों बोला लेस इंतागूल आसिफ या आप बोल सकते हैं लेस इंतागूल मालिश तुमने सौरी क्यों बोला तुम्हारी गल्ती नहीं थी लेस इंतागूल आसिफ या लेस इंतागूल मालिश तुमने सौरी क्यों बोला तो आप उसे बोलेगा कि मेरी गल्ती थी आना गल्ता आना का मतलब मेरी, गल्ती का मतलब होता है गल्तान, आना गल्तान, मेरी गल्ती थी, तुमने बुरा क्यों बोला, ले सिंतगुल मुझेन कलाम, मुझेन बोलते हैं बुरा को, ले सिंतगुल मुझेन कलाम, तुमने बुरा क्यों बोला, बुरी बात को अरबिम बोलते हैं, छोई दिर बाद आता हो थोड़ी दिर बाद आता हूं को अर्विं बोलते हैं तुम्हारा घर बहुत चोटा है यह होटल का खाना स्वाधिष्ट है यह होटल का खाना स्वादिस्ट है अभी मैं होस्पीटल में हूँ अगर आपको कपील से बोलना है बाबा मैं गरीब हूँ मुझे पैसा जादा चाहिए बाबा अना फी मिस्कीन अतिफलुस ज्याद बाबा मैं बहुत गरीब हूँ मुझे पैसा ज्यादा चाहिए गोस्त या मीट की दुकान कहा है वेन फी लहम महल लहम बोलते हैं गोस्त को और महल बोलते हैं दुकान को बाबा अना रो सूक बाबा मैं मारकेट जा रहा हूँ चलो साथ में नास्ता करते हैं उसे अर्बी में बोलना है यल्ला रोह सवा सवा फतूर सवी यल्ला रोह सवा सवा फतूर सवी चलो साथ में नास्ता करते हैं आज सफाई वाला नहीं आया है अलियो माई जी मुझफ नफर मुझफ नफर बोलते हैं सफाई वालो को अलियोम माई जी मुझफ नफर आज मेरे पास पैसे नहीं है अलियोम अना माफी मौजूद फुलूस अलियोम अना माफी मौजूद फुलूस आज मेरे पास पैसे नहीं है कल स्टेस्निरी की दुकान बंद है बुकरा गफल मक्तब महल कल स्टेशनर्य की दुकान बंद है तुम अभी कहा हो इंता अलिहुन वेन फी नौकर बहुत काम करता है नौकर बहुत काम करता है दो साल के बाद घर जाओंगा सना तैन बादेन रोभेथ या बोल सकते हैं टू यर्स बादे नाना रोह बेत इस हफता में सब मदर्सा खुल जाएगा या स्कूल खुल जाएगा उसे बोलेंगे हादा उस्बुगा कुलू मदर्सा मफ्तू हादा उस्बुगा कुलू मदर्सा मफ्तू इस हबते में सब स्कूल खुल जाएगा आज कुछ दुकानों पर आफर है अलियोंफी से महल उरूद महल उरूद बोलते हैं दुकानों पर आफर अलियोंफी से महल उरूद इस मॉल की पार्किंग बहुत बड़ी है हादा सुक कबीर मुखकफ हादा सूक कबीर मुवकफ इस मॉल की पारकिंग बहुत बड़ी है यह दुकान अच्छी नहीं है यह दुकान अच्छी नहीं है आज पुलिस ने चलान कर दिया अलियोम सुर्ता सवी मुखालफा अलियोम सुर्ता सवी मुखालफा आज पुलिस ने चलान कर दिया तुम पहली बार सौधी आए हो इंता अवल मर्रा आजी सौधी तुम पहली बार सौधी आए हो मेडम बहुत अच्छी है खाना देती है मेडम मर्रा कोईस आती अखिल मेडम बहुत अच्छी है मेडम मर्रा कोईस खाना देती है आती अखिल रसोया खाना पका रहा है तबाख सवी अखिल कपील रोज हाय हाय करता है उसे बोलेंगे कफील कुल्योम सवी गिर गिर या कपील रोज बात बोलता है उसे भी बोलेंगे कफील कुल्योम सवी गिर गिर आज कपील ने नास्ता दिया अलियोम कफील आती फुतूर अलियोम कपील आती फुतूर आज कपील ने नास्ता दिया गाड़ी में टीशू पेपर है फी सियारा मेंदीन, मेंदीन बोलते है टेश्यू पेपर को, फी सियारा मेंदीन, गाड़ी में टेश्यू पेपर है, बकरी का गोस्त बहुत अच्छा है, लहम नगम मररर कोईस, बकरी का गोस्त अच्छा है, भेड का मीट थोड़ा खराब है, खुरूब लहम सोया फी खरबा खुरूब लहम सोया फी खर्बान भेड का मीट थोड़ा खराब है जल्दी चलो आफिस देर हो गई सुरा रोह मतवख सोया ताखीर जल्दी चलो आफिस देर हो गई गेट के पास जाओ समाल ले लो इजी इंदल बाब सील अगरात गेट के पास जाओ और समाल ले लो ब्यूटी पालर में आदमी का आना मना है रसगल दाखिल रज्जाल ममनु रसगल दाखिल रज्जाल ममनु मुझे गाड़ी की चाबी दो आना इबगा सयारा मुफता मुझे गाड़ी की चाबी दो मुझे थोड़ी सेलरी ज्यादा चाहिए अना इबगा सोया रतीब ज्यादा मुझे थोड़ी सेलरी ज्यादा चाहिए तुम जल्दी से अर्भी सीख लो इंता सुरा अर्भी सवी तालीम तुम जल्दी से अर्भी सीख लो एक किलो प्याज दे दो इबगा वाहिद किलो बसल एक किलो प्याज दे दो घर नया बनवाया है तजदीद जदीद बेत घर नया बनवाया है आज जुम्मे की चुटी है अल्यूम जुमा फी इजाजा आज जुम्मे की चुटी है आज हलका नास्ता करा था कपील बहुत घमंडी है कपील بहुत घमंडी है तु मारकेट क्यों बिना बताए गए लेस इंतमाफी कलाम रो सूक मारकेट बिना बताए क्यों गए तुम्हारा पहचान पत्र कहा है अकामा बोलते हैं पहचान पत्र को आज गाड़ी खराब हो गई है अलियूम सियारा खर्बान आज गाड़ी खराब हो गई है यह काम उपियोगी है हादा सुगलमुफीद यह काम उपियोगी है यहां घास पेड बहुत है हिना मरा पी उसब सजर यहां घास पेड बहुत है सब डिबे इस जगह रखो कुलू काटून हीना रक्कीब सब डिबे इस जगह रखो आज पहला दिन है काम का अलियोम अवल योम सुगुल आज पहला दिन है काम का अलियोम अवल योम सुगुल दो घंटे से इंतजार कर रहे हैं साह इतनें इंतजार ही ना दो घंटे से इंतजार कर रहे हैं मेरा सहर बहुत सुन्दर है अना मदीना मर्र जमीला अगले महिना मेरा भाई यहां आएगा मेरा बाकी हिसाब हो गया तुम अपने वाई फाई का नमबर दे दो इंतजीब रकम वाई फाई तुम अपने वाई फाई का नमबर दो तुम सब आदमी चोर हो इंता कुलू नफर अली बाबा तुम सब आदमी चोर हो चिंता मत करो टिकट बुक कराया ला तकल्लक तसकरा इजाजा चिंता मत करो टिकट बुक करा दिया हूं ला तकल्लक तसकरा इजाजा मेरी नौकरानी बहुत अच्छी है मेरी नोकरानी बहुत अच्छी है मेरी मेडम बहुत कंजूस है अना मेडम मर बखिल बखिल बोलते हैं कंजूस को कपील गाड़ी नहीं देता है कपील मा आती सियारा कपील गाड़ी नहीं देता है रुपिया दो समान खरीदना है अगरात स्ट्रीत जी फलूस रुपिया दो समान खरिदना है आज मेरा कपील ने इनाम दिया या तोफा दिया या आप बोल सकतें गिफ्ट दिया उसे बोलते हैं अलियोम अना कपील जी पहा दिया बाबा मैं दोस्त के कमरे पर जा रहा हूँ बाबा अना रो सद्दीग गुर्फा बाबा मैं दोस्त के कमरे पर जा रहा हूँ आज कपील से बहस हो गई अलियोम कफील सवी गिर गिर अलियोम कफील सवी गिर गिर आज कपील से बहस हो गई आज रात में एरपूर्ट पर जाना है अलियोम रोह बिलेल मतार आज रात को एरपुट में जाना है मेरे मोबाइल में बाइलेंस नहीं है आना जवाल माफी रसीद गाड़ी रोज धोनी है और साफ करनी है उसको अरबी में आप कैसे बुलिएगा कुलियोम सियारा गसिल तंजीफ सवी काड़ी रोज धोनी है और साफ करनी है तुम इतनी देर क्यों कर रहे हो लेस इंता ताखीर सवी तुम इतनी देर क्यों कर रहे हो अक्सर कपील अपने नोकरानी से या नोकर से बोलते हैं घर आज जरूर साफ करना है उसे अरबी में बोलेंगा अलियोम लाजिम तंजीफ बेत तुमने नास्ता कर लिया है या नहीं इंता फतूर खलास या बाकी तुमने नास्ता कर लिया है या नहीं ये कर खाना बहुत अ हादा वर्सा मर्रा कोईस वर्सा बोलते है करखाना को हादा वर्सा मर्रा कोईस यह करखाना बहुत अच्छा है अक्सर सौधी जो है अपने ड्राइवर से बोलते हैं तुम्हारा सीट बेल्ड का चलाना आया है उसे बोलेंगे इंत हिजाम मुखालफा एजी इंत हिजाम मुख तुम्हारा सीट बेल्ट का चलाना आया है मैं पांच बजे खाली हूँ बाद में बात करता हूँ अकसर सौधी जो है गुसा होते हैं तो अपने ड्राइवर से या घर में काम करने वाले से बोलते हैं इंता मुखमाफी इसका मतलब हुआ तुम्हारा दिमाग नहीं है क्या मेर मेरे रूम की लाइट खराब है अना गुर्फा लंबा खरबान अना गुर्फा लंबा खरबान मेरे रूम की लाइट खराब है अकसर सौधी गुसा होता है तो बोलता है तुम बहुत खराब ड्राइवर हो तुम्हें भेज देंगे इंता सवाग मर्रा माफी कोईस वद्द तुम अच्छे ड्राइवर नहीं हो तुम्हें भेज देंगे मुझे नया सीम कार्ड चाहिए मुझे छे महीने से तनखा नहीं मिली है मुझे छुटी चाहिए तीन दिन की यह गाड़ी पुरानी है नई खरीद लो हादा सियारा गदीम जदीद इस्तरी मुझे पुराना ड्राइवर चाहिए उसे अर्भी मिलते है मुझे पुराना ड्राइवर चाहिए मेरी नुकरानी बहुत चलाक है अर्भी जानती है अक्सर सौदी तारिफ करते हैं कि यह नाई की दुकान बहुत अच्छी है हादा हलाक महल मर्रकोईस हादा हलाक महल मर्रकोईस हलाक बोलते है नाई की दुकान को महल बोलते है दुकान को हादा हलाक मर्रकोईस यह नाई की दुकान बहुत अच्छी है मैं पार्चून की दुकान पर हूँ मैं पार्चून के दुकान पर हूँ मैंने फोटो भेजा है समान खरीद लो मैंने फोटो भेजा है आप समान खरीद लो अक्सर कपी लोग अपने ड्राइवर से अपने नोकर से पूछते हैं तुमको क्या परसानी है बताओ मुझे इंत एस मुस्किला कल्लम इंत एस मुस्किला कल्लम तुमको क्या परसानी है बताओ मुझे इस घर की लड़किया बहुत घूमती है हादा बेत बनात मर्रा दवर दवर रो कभी-कभी मेडम गुस्ता होती है तो बोलती है चुपचब बैठो घर जाना है क्या इजलीस इसकुत इंत रो बेत बाबा मैं केरला के होटल जा रहा हूँ आज मेरा पेट खराब है अलियोम अना बतन खरबान अलियोम अना बतन खरबान पेट को बोलते हैं बतन मुझे एक किलो पाया चाहिए अना इबगा वाहित किलो आदम आदम बोलते हैं हड़ी को पाया बोलते है हड़ी का गोस्त जो होता है न उसे पाया बोलते हैं आज मेडम से बहुत पहस हो गई आज सारे स्कूल की छुटी है कल सौधी ने 500 रियाल का इनाम दिया ड्राइवर सौधी की बहुत इज़त करता है कल मैं अपने दोस्त के साथ उम्रे पर जाऊंगा यह कंपनी बहुत अच्छी है अभी मैं खाना बना रहा हूँ कोई भी दूसरे रास्ते से चलो कोई भी दूसरे रास्ते से चलो तुम्हें सब चीज का ग्यान है पेटरॉल पंपर जाओ और पेटरॉल भर्वालो इंतरो महत्ता एबी बेंजीन इंतरो महत्ता एबी बेंजीन पेटरॉल पंपर जाओ पेटरॉल भर्वालो तुम गाड़ी ठीक से नहीं चलाते हो इंतसूफ सियारा माफी कोईस, तुम गाड़ी ठीक से नहीं चलाते हो, यह जग़ पार्किंग की है, हादा मकान मुखक वगफ, दस बजे नकाब की दुकान जाना है, साथ अस्रा रोह अबाया महल, दस बजे नकाब की दुकान जाना है, मेरा ड्राइवर बहुत अच्छा है, मेरा ड्राइबर बहुत अच्छा है पार्क में कोई चोकिदार नहीं है माफी मौजूद हदीका हारिस हदीका बोलते हैं पार्क को हारिस बोलते हैं चोकिदार को मैं गाड़ी चलाओंगा या मैं गाड़ी चलाओंगी अना सूख सियारा मैं गाड़ी चलाऊंगी या मैं गाड़ी चलाऊंगा सुबह सुबह दोड़ना अच्छा होता है तुम्हारी भासा बहुत अच्छी है तुम्हारी मेडम स्कूल की टीचर है तुम्हारी मेडम कहां जॉब करती है तुम्हारी मेडम कहां जॉब करती है आज मुझे पुलिस ने पकड़ लिया है आज मुझे पुलिस ने पकड़ लिया है तुम्हारा कपील डॉक्टर है फी इंतकपील दोक्टर फी इंतकपील डॉक्टर को डॉक्टर ही बोलते हैं कुछ लोग दोक्टर बोलते हैं मैं गारी में इंतजार कर रहा हूँ आना इंतजार दाखिल सेयारा आना इंतजार दाखिल सेयारा मैं गारी में इंतजार कर रहा हूँ मेडम के साथ मेडिकल स्टोर आया हूँ तुम इधर उधर कहां गुमते हो तुम इधर उधर कहां गुमते हो मेडम गाड़ी में पेटरॉल नहीं है मेडम सियारा माफी मौजूद बेंजीन मेडम सियारा माफी मौजूद बेंजीन तुम्हें अर्भी बोलनी आती है इंता अर्भी कलाम मालूम या बोल सकते हैं इंता मालूम अर्भी इंता मालूम अर्भी इंता अर्भी कलाम मालूम अब ऐसे मिला के बोल सकते हैं गल सुबह चार वजे एयरपोर्ट जाना है, बुक्रा सुबह सा हरवा रोह मतार, मुझे अभी बाल कटाना है, बाल को बोलते हैं सार और गसी बोलते हैं काटने को, मैं बाल कटाने जा रहा हूं, अना रो गसी सार अना रो का मतलब मैं जा रहा हूँ गसी सार का मतलब बाल कटवाने अना रो गसी सार मैं बाल कटवाने जा रहा हूँ बाल काटने की दुकान को बोलते हैं महल हलाक महल हलाक बाल काटने की दुकान को बोलते हैं हलाक महल हलाक बोलते हैं बाल काटने की दुकान को या आप हलाक भी बोल सकते हैं कोई-कोई नर्मली बोल देता है हलाक कैसा बाल काटना है जब वो पूचता है आपसे कि कैसा बाल काटना है कैफ गसी सार कैफ का मतलब होता है कैसा गसी सार का मतलब बाल काटना है लाइक कर दीजे मेरे चैनल पर पहले बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे जैन उसके बाद जो है कैसे काटू उसको बुलेगा कैफ गसी मसीन लगा दू सवी मकीना या कैची से काटू वल्ला मगस मगस बोलते है कैची को कैसे काटू मसीन लगा दू या कैची से का वो पूछता है आपसे तो कैसे पूछे का मतल़ हो जब कैसे काटो सूवी मकीना मसीन लगा दो है कैची से काटूँ, वल्ला मगस, मकीना का मतलब होता है मसीन, सवी मकीन, हाँ कैची से काट दो, आप जब बोलते हो, हाँ कैची से काट दो, उसे आपको अर्मी में कैसे बोलना है, गसी मगस, मगस का मतलब होता है कैची, गसी का मतलब होता है काटना, हाँ कैची से काट दो, ग यह आपको दो नमबर लगाना sliding आपको को कुँए ऐने गिंती आपने वी दिश्क्रिप्षिन नहीं लिंक मिल जाएगा वहां से आप देख सकतें इस वीडियो अगिर आपको बोलिएगा सब छोटा कर दो, कुलू सवी सगीर, सब छोटा कर दो, देन उसके बाद बोलिएगा हलका करना है, मतलब बाल जिसे भारी हो गया है, उसे बोलना हलका करना है, कफीफ गसी मतलब हलका काटना है मतलब कम काटना है खफीफ गसी बाल कट गया है अब उस तरह लगाना है साइड में सार खलास अलहिन रकिब मकीना सार खलास अलहिन रकिब मकीना बाल कट गया है अब उस तरह लगाना है साइड में उसे बोलेंगे सार खलास अलिन रकिब मकीना जो हलाक वाले होते हैं वो आपसे पूछते हैं कि पाउडर लगा दूँ उसको अर्भी में बोलेंगे रकिब पाउडर अना रकिब पाउडर पाउडर लगा दूँ मैं रकिब पाउडर पाउडर लगा दूँ देन उसके बाद आपका कपिल का फोन आ जाता है पूचता है तुम कहा हो इंत वेन तुम कहा हो इंत वेन तुम कहा हो देन आप जवाब दीजेगा उसको कि मैं नाई की दुकान पर हूँ अना मौजूद हलाक महल अना मौजूद हलाक आप हलाक भी बोल सकते हैं या हलाक महल भ कैसे बोलेंगे इंत वद्दी मौका अना मौका का मतलब होता है लुकेशन इंत वद्दी मौका अना मुझे अपनी लुकेशन भेज देना आज पैसा नहीं है तुम दे दो अगर आप अपने दोस से बोल रहे हो कि मेरे पास आज पैसा नहीं है तुम दे दो अलियो माफी फु रोट के किनारे चलो आज बहुत चेकिंग हो रही है जैसे रास्ते में कहीं पुलीस चेक कर रहा है तो उसे बोलते हैं अलियो मरराफी तपतीस आज बहुत चेकिंग हो रही है लड़की का स्कूल कहां पर है वेन फी बिन्त मदर्सा वेन फी बिन्त मदर्सा अगर आपको पूछना है कि आपकी लड़की का मदर्सा किदर है वेन फी बिन्त मदर्सा टायर में हावा कम है अगर आप कपिल से बोल रहे हैं कफर सोया हावा फी टाइर में हावा कम है उसे आप अर्वी में कैसे बोलेंगे कफर, सोया, हावा, फी टाइर में हावा कम है अगर आप किसी से बोल रहे हैं कि रुपए भेज दी हैं तुम ले लेना अपने कप्ल को बोल रहे हैं आपका अपका अपका कार्ड जब काम नहीं करेगा तुसे बोलेंगे सर्राफा बताखा माफी सूगल सूवी ATM कार्ड काम नहीं कर रहा है सर्राफा बताखा माफी सूगल सूवी कल स्कूल जाना है बुकरा रोह मदर्सा बुकरा रोह मदर्सा बुकरा का मतलब होता है कल रोह का मतलब होता है जाना मदर्सा का मतला होता है स्कूल कल रसकूल जाना है बुकरा रोह मदर्सा तुम बहुत समजदार हो अभी तक सेलरी नहीं आई अभी तक तुम्हारी गल्ती है अगर आपने आपसे कोई गलती हो जाता है और कपिल बोलता है इंतखताफी तो इसका मतलब हुआ तुम्हारी गलती है मुझे माफ कर दें या मुझे माफ कर दीजिये उसे बोलेंगे अना इसाफ मुझे माफ कर दीजिये या मुझे माफ कर दें तुम कहां जा रहे हो इंतवेन रो अगर आपका कपिल पूछता है आपसे इंतवेन रो इसका मतलब हुआ तुम कहां जा रहे हो आज बहुत धूल उड़ रही है अलियो मर्रा फी तुरूब धूल उड़ना को बोलते हैं तुरूब अलियो मर्रा फी तुरूब आज बहुत ध फूल उड रही है तुम्हारा फोन कहा है अगर आपका कपिल पूशता है कि तुम्हारा फोन कहा है क्यूं नहीं उठा रहे हो ? यह भीड क्यूं लगाए हो? वो ड्राइबर हिंदु था उसे अरभी में बोलेंगे हुआ सावाग मा फी मुसलिम हुआ सावाग मा फी मुसलिम वह ड्राइवर हिंदू था मतलब वो मुसलमान नहीं है हुआ सावाग मा फी मुसलिम तुम मुसलिम हो इंता मुसलिम फी या बोल सकते हैं इंता फी मुसलिम क्या तुम मुसलिम हो इंता मुस्लिम फी आप ऐसे जोड़ कर बोल सकते हैं इससे कोई मुस्किल नहीं होगा इस्वर सबका एक है जैसे अल्ला सबका एक है उससे अर्बी में बोलेंगा अल्ला कुलू नफर वाहिद अल्ला कुलू नफर वाहिद इस्वर सबका एक है आज गाड़ी नहीं साफ किया, उसे अर्भीम बोलते हैं, मैं दोस्त की गाड़ी से जा रहा हूँ, अगर आपके अपने कपील बोलता है, मेरा गाड़ी मत ले जाना, तो उसे कैसे बोलेगा सियारा माफी सील सियारा माफी सील इसका मतलब हुआ गाड़ी नहीं ले जाना मेरे दोस्त के कमरे पर जाओ अगर आपका कपिल बोलता है कि जाओ तुम मेरे दोस्त के कमरे पर जाओ अना रो सद्दीक गुर्फा मेरे दोस्त के कमरे पर जाओ अगर आपका कपिल पुछता है तुम कहा हो इस समय तुम कहा हो इस समय तुम कहा हो इस समय तुम्हारा फोन कहा है तुम कहा जा रहे हो अगर आपका कपिल पुछता है तुम कहा जा रहे हो हिंदी में हुआ तुम कहा जा रहे हो अर्भी में हुआ इंतवेन रो मारना पीटना उसे अर्भी में बोलते हैं उद्रूब उद्रूब बोलते हैं मारना पीटना को उसने मुझे मारा हुआ दरबनी उसने मुझे मारा मैं मारता हूँ अना उद्रूब का मतलब होता है मैं मारता हूँ उसको मारो उसको मारो को अरवी में बोलते है उद्रूब हुआ उद्रूब हुआ उद्रूब मलते है उद्रूब का मतलब होता है मारो हुआ का मतलब होता है उसको उद्रू हुआ उसको मारो मैं मारा था आना दरप्त मैं मारा था उसे अरबीम बोलते हैं आना दरप्त का मतलब मारा था और आना का मतलब होता है मैं आना दरप्त मैं मारा था सच में मैं नहीं मारा था वल्ला मा दरप्त आना सच में मैं नहीं मारा था उसे बोलते हैं लेस तदरप्त तुमने मुझे क्यों मारा लड़की को नहीं मारो लड़की को नहीं मारो उसे अर्बी में बोलते हैं ला तदरप्त बिंत बिंत का मतल़ होता है लड़की ला का मतल़ होता है नहीं तदरप्त का मतल़ होता है मारना लड़की को नहीं मारो ला तदरप्त बिंत उस आदमी को नहीं मारो उसे अर्बी में बोलते हैं ला तदरब्त हादा रज्जाल उस आदमी को नहीं मारो उस आदमी को नहीं मारो तुम लोग उस लड़के को क्यों मार रहे हो इन्तुम लेस तदरब्बो वल्द हादा इन्तुम लेस तदरब्बो वल्द हादा इन्तुम तुम लोग अगर जादर लोग को अगर आप बोल रहे हो तुसे बोलेंगे इन्तुम लेस का मतल़ होता है क्यों और तद्रबु का मतलब होता है मारना वलड हाधा उस लड़के को इन्टुम लेस तद्रबु वल्ड हाधा तुम लोग उस लड़के को क्यों मार रहे हो कॉल करो या फोन करो उसे बोलते है दिग अपने कपील को कॉल करो दिग अला कपील कपील को खपील ही बोलते हैं दिग अला कपील अपने कपील को फोन करो अपने मैनेजर को कॉल करो दिग अला मुदीर अपने मैनेजर को फोन करो अपने मेडम को कॉल करो उसे अरबिम बोलेंगे दिग अला मदाम मेडम को मदाम बोलते है अपने मेडम को कौल करो उसको कौल करो दिग आले मुझे फोन मारो मुझे फोन मारो मैं उसे call मारता हूँ या call करता हूँ उसे बोलते हैं अर्भी में अदिग आले मैं तुम्हारे दोस्त को call करता हूँ मैं तुम्हारे दोस्त को कॉल करता हूँ मैं तुम्हारे कपील को कॉल करता हूँ वो आपको कॉल करेगा कोहनों की दुकान को अरभी में क्या बोलते हैं महल मजुहिरात गहने के दुकान को बोलते हैं महल बोलते हैं दुकान को कोई भी सौब को महल बोलते हैं मजुहिरात बोलते हैं गहने की दुकान को और यहां पे दुकान को बोलते हैं मतजर एक तरीका भी है मतजर भी बोलते हैं और महल भी बोलते हैं चलिए नेक्स्ट है गिफ्ट की दुकान यानि गिफ्ट सौप उसे बोलते हैं अरभी में महल हिदाया महल हिदाया महल हिदाया बोलते हैं गिफ्ट सौप को यानि गिफ्ट की दुकान को कैफे या कौफी सौ को बोलते हैं माहल कहवा या बोलते हैं महल मकही या महल कहवा कौषी सव और बिम बोलते हैं मखवच्छ बेकड़ी को अर्वी में मक्तबा बोलते हैं लाइबरेरी को अर्भी में मक्तबा बोलते हैं मक्तबा बोलते हैं दोस्तो किताब के दुकान को भी मक्तबा बोलते हैं कपड़े की दुकान को अर्भी में बोलते हैं महल अल मलाविस महल अल मलाविस इंगलिस में बोलते हैं क्लोथिंग सौप यानि मह कपड़े की दुकान दोस्तों लॉंड्री को अर्भी में बोलते हैं मकसला मकसला बोलते हैं लॉंड्री को जहां कपड़ा दुला जाता है उसे बोलते हैं मकसला मेडिकल स्टोर को अर्भी में सैदलिया मेडिकल स्टोर को अर्भी में सैदलिया बोलते हैं इंगलिस में जैसे होता है ड्रॉक, स्टोर होता है उसे अरुडिम बोलते है यह हिंधी में बोलते हैं इस सिनि そう अर्फि के पाद दोस्तों changed Liebeं को अर्बी में भोनते हैं które उसके बाद दोस्तों सीडेमा को अर्बी में मसर हैं कुली बाजिर को इंगली समय स्टेट मार्केट उसे अर्भी बोलते हैं सूक humano सारा सूक मतलब होता है बाजार और सारा बोलते हैं गली सूक सारा यानि सेट मर्केट गली बाजार बीडिक को अर्ब नाथ भी में बोलते हैं महल खयात तोने को बोलते हैं मछल खयात मचली की दुकान इंगलिस में बोलते हैं फीस सौप उसे अर्भी में बोलते हैं महल समक महल समक अर्भी में बोलते हैं मचली की दुकान इंगलिस में बोलते हैं फीस सौप बैंक को अर्भी में बोलते हैं अल बंक लिखने बोलने के लिए दोस्तों आप बोल सकते हैं अल बैं यानि कसाई की दुकान किराना दुकान उसे इंगलिस में बोलते हैं ग्रॉसरी स्टोर वही आप अर्बीम बोलते हैं महल बकाला जो छोटा सा दुकान होता है दोस्तों उसे महल बोलते हैं महल बकाला जिसे हिंदीम बोलते हैं किराना स्टोर वही दोस्तों किताबों की दुका को इंग्लिस में बोलते हैं बुके स्टोर वहीं अर्भीम बोलते हैं मक्तबा अलकिताब दोस्तों मैंने पीछे बताया था किताबों को दुकान को मक्तबा भी बोलते हैं वहीं आप बोल सकते हैं मक्तबा अलकिताब, किताबों की दुकान को अर्बीम बोलते हैं मक्तबा अलकिताब, वहीं दोस्तों जहां सरकारी काम होता है, उसे कार्याले बोलते हैं हिंदी में, इंगलिस में और अर्भीम बोलते हैं मक्तब और दोस्तों जहां हम लोग होटल में खाना खाते हैं उसे इंगलिज में बोलते हैं और अर्भीम बोलते हैं हिंदीम बोलते हैं होटल इंगलिज में रेस्टूरेंट बोलते हैं होटल जिसमें हम रहने वाले होटल को अर्भीम बोलते हैं फु दुकान को बोलते हैं महल हलवियात महल हलवियात वहीं इंगलिस में बोलते हैं सुईर कैंडी सॉप हार्डवेर की दुकान को बोलते हैं महल माईदात माईदात बोलते हैं हार्डवेर को महल बोलते हैं दुकान को दुकान और वहीं दोस्तों डाक घर यानि पोस्ट ओफिस को अर्भी में बोलते हैं मक्तब बरीद मक्तब बरीद मक्तब का मतलब होता है ओफिस और बरीद का मतलब होता है पोस्ट यानि भेजना मक्तब बरीद डाक घर यानि पोस्ट ओफिस औरतों का सैलून को बोलते हैं सै ब्यूटी पारलर को अर्वीम बोलते हैं तजमीला सैलून है इसका मतलब होता है ब्यूटी पारलर को अर्वीम बोलें हंग महल हलाक या हलाक रिज्जाल ब्रेकफास्ट यानि चाय की दुकान को अरबी में बूफिया इंगलिस में ब्रेकफास्ट टी सॉप उसे बोलते हैं अरबी में बूफिया बूफिया अरबी में बोलते हैं जूस की दुकान को अरबी में बोलते हैं महल असीर महल का मतलब होता है दुकान असीर का मतलब होता है जूस जूस की दुकान यानि महल असीर देन दोस्तो फरूट एंड वेजिटेबल सॉप उसे बोलते हैं महल खुदरुवात वफवाका महल खुदरुवात वफवाका यानि इसका मतलब हुआ फलो और सब्जियों की दुकान फलो और सब्जियों की दुकान को अर्विम बोलते है महल, खुद्रुवात, वफवाका खुद्रुवात का मतलब होता है सब्जियों वफवाका का मतलब होता है फलो का फलो को बोलते है फवाका दोस्तों वहीं फरनीचर की दुकान को अर्विम बोलते हैं महल नज्जार, नज्जार का मतल़ होता है फरनीचर, महल का मतल़ होता है दुकान, आटा चक्की को अर्विम बोलते हैं ताहून, आटा चक्की जो मसीन होता है उसे बोलते हैं ताहून, दोस्तों मार्बल या टाइ izerция Marbol को किराय की δुक्स को बोलते हैं South for Rent को महल लिल एजार यानि यह दुकान किराय पर है उसे एर्भी बोलेंगे हादा महल लिल एजार यह दुकान किराएपर फेसर howS career के लिए यह आNішा आप लोग किराय के लिए लाइट की दुकान अर्भी में बोलेंगे महल सब्बाक व कहरबाई महल सब्बाक महल का मतलब होता है दुकान सब्बाक का मतलब होता है पलंबर कहरबाई का मतलब होता है अलेक्टिशियन महल सब्बाक व कहरबाई light और plumber की दुकान अगर दोस्तों electronic दुकान अगर special है उसे ऐसे बोलेंगे अर्वी में महल अलेक्ट्रोनियात महल अलेक्ट्रोनियात ये इंगलिस सब्द है उसे अर्वी में convert किया गया है महल अलेक्ट्रोनियात यानि electrocian की दुकान यानि लाइट वाली दुकान बरतन की दुकान को अर्बिम बोलेंगे महल अतबाक महल बोलते हैं दुकान को अतबाक बोलते हैं बरतन को दोस्तों कैसी लगी यह वीड़ो वीड़ो अच्छी लगी तो वीड़ो को लाइक चैनल को subscribe और टेलिग्राम का लिंक डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगा वहां से टेलिग्राम पे ज्वैन हो जाएगा अंदर को अर्भी में बला जाता है दाखिल और जुआ साइड में वहले पर स्ञाइड में तो अर्भी में उसे अर्भी में वहले इस standard आहे हैं जम्ब उपर, उपर को अर्विम बोलते हैं फोग, उपर को अर्विम बोलते हैं नीचे, नीचे को अर्विम बोलते हैं तहत, नीचे को अर्विम बोलते हैं आगे, आगे को अर्विमें गिद्दाम बोलते हैं, आगे को अर्विमें गिद्दाम बोलते हैं बाएं, बाएं को अर्वी में इसार बोला जाता है, और कहीं कहीं इसार भी बोलते हैं, पगार और या सेलरी को अर्वी में रतीब बोलते हैं, छुटे पैसे, छुटे पैसे को अर्वी में सर्फ फुलूस बोलते हैं, सर्फ फुलूस, सर्फ का मतलब होता है छुटे और फु बाइंक को अरवी में बांक बोला जाता है एटियम मसीन को अरवी में मकीना सराफा बोला जाता है ATM मसीन को अर्वी में मकीना सर्राफा बोले जाता है मकीना सर्राफा का मतलब होता है ATM मसीन गिफ्ट को अर्वी में हदिया बोले जाता है वापस करना को अर्वी में रजजा बोले जाता है वापस आना को अर्वी में इर्जा बोले जाता है अगर आपका कपील बूलता है वापस आजाओ यानि ताल इर्जा ताल इर्जा वापस आओ छोड़ दो या चोड़ो उसको अरवी में बोलते हैं खल ली दोसतो वीड़ो अच्छी लग रही है तो वीड़ो को लाइक ज़रूर कर देए हुक्का जो पिया जाता है उसे अर्बी में सीसा बोले जाता है सिगरेट को अर्बी में दुखान बोलते हैं लाइटर को अर्बी में वल्ला बोलते हैं जीम को अर्बी में नादी बोलते हैं जीम जहां पे बड़ी शड़ी बनाये जाते हैं उसे नादी बोलते हैं मजरा बोलते हैं मैदान को अर्वी में मजाल बोलते हैं खेल को अर्वी में अलाब बोलते हैं खेल को अर्वी में अलाब बोलते हैं फुटबॉल को अर्वी में कोरा बोलते हैं बिल्डिंग को अर्वी में इमारा बोलते हैं बिल्डिंग जो बड़े बिल्डिंग बने रहते उसे अर्वी में इमारा बोलते हैं, किराया या रेंट को अर्वी में इजार बोलते हैं, भेजना को अर्वी में इर्सल बोलते हैं, अगर कोई बोलता है आना इर्सल यानि मैं भेजाओं, मैसेज को अर्वी में रिसाला बोलते हैं, मैसेज को अर्वी में रिसाला बोलते हैं, OTP को अर्वी में रसम बोलते हैं भासा यानि लेंग्वेज उसको अर्वी में लोगत बोलते हैं खीचना को अर्वी में इसहब बोलते हैं धकेलना धकेलना को अर्वी में यदफा बोलते हैं हटो या हटाना उसे अर्वी में बोलते हैं वख्खर हटो या हटाना को अर्वी में वख्खर बोलते हैं पकड़ो या पकड़ना को अर्वी में एमसिक बोलते हैं खिड़की को अर्वी में सब्बाक बोलते हैं या दिरिसा बोलते हैं खिड़की को अर्वी में जादे तर सब्बाक ही बोला जाता है दर्वाजा को अर्वी में बाब बोलते हैं चाहे वो गाड़ी का दर्वा जा हो चाहे वो घर का दर्वा जा हो उसे बाब बोलते हैं बाथरूम को अर्वी में हम्माम बोलते हैं कीचन यानि रसोई को अर्वी में मतबख बोलते हैं चाहे को अर्वी में साई बोलते हैं लेकिन चाई अगर आप बोल देंगे न तब भी समझ जाएंगे लेकिन अर्भी भासा साई होता है गार्डन यानि पार्क को अर्भी में हदीका बोलते हैं पेंड को अर्भी में सजर बोलते हैं चूलह को अर्भी में मौकीद बोलते हैं गैस को अर्वी में गाज बोलते हैं लुकेशन को अर्वी में मौका बोलते हैं सेवा को अर्वी में खिद्मत बोलते हैं सेवा करना यानि खिद्मत करना सेवा को अर्वी में खिद्मत बोलते हैं अपवाइमेंट को अर्वी में मौाद बोलते हैं एक को अर्विम बोलते हैं वाहिद, दो को अर्विम बोलते हैं इतनें, तीन को अर्विम बोलते हैं तलात, चार को अर्विम बोलते हैं अर्बा, पाच को अर्विम बोलते हैं खमसा, छे को अर्विम बोलते हैं सित्ता, साथ को अर्विम बोलते हैं सबा, आठ को अर्विम बो अर्बतास 15 को अर्विम बोलते हैं खमसतास और दोस्तों मैं बगल में इंगलिस में लिख रहा हूं वहां से आप इंगलिस में भी पढ़ सकते हैं 16 को अर्विम बोलते हैं सितास 17 को अर्विम बोलते हैं सबातास 18 को अर्विम बोलते हैं तमानियतास 19 को अर्विम बोलते हैं तिस सतास 20 को बोलते हैं असरीन इसरीन भी बोलते हैं 21 को बोलते हैं वाहिद इसरीन 22 को बोलते हैं इतनैन असरीन 23 को बोलते हैं तलात असरीन 24 को ब को बोलते हैं 5,80, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29, 30, 30, 30, 31, 32, 32, 32, 33, 34, 34, 35, 36, 36, 37, 37, 37, 37, 37, 37, 37, 37, तलातिन अटीश को बोलते हैं तमानिय तलातिन 49 को बोलते हैं तिस सा तलातिन and 40 को बोलते हैं 40 अव दोस्टों यहां से जो 41 होगा ना यहां से 44 लगना चालू हो जाएगा जैसे उस्टों मैं आप लोगों बोल रहा हूँ نा बार बार के बिस तक आप अर्वी सीख लिजेगा तो समझे कि आप अर्भी सीख गया है क्योंकि वहां से आपको वाहिद इतने हैं तलाता अर्भा फिर से वही सुरू से ही आपको सीखा जाएगा चलिए यहां से बढ़ते हैं 40 को बोलते हैं 41 42 42 43 44 44 45 45 46 46 47 47 48 48 49 49 49 50 50 50 50 वाइद खमसीन बाउन को बोलते हैं 20 श्राप को बोलते हैं तलात्स श्राप को बोलते हैं और 25 55 55 56 57 57 58 58 50 और 59 55 बोलते हैं 60 60 60 60 60 60 61 62 62 63 63 63 जूआ को बोते हैं टलाता सित्तीन, computing 64 को बोलते हैं अरबा सित्तीन, 65 को वह सबा इन इस था को बोलते हैं фот 15 की के बोलते हैं वाहिद सब थीनुशन सबी गो बहत्तर को बोलते हैं इतनाध सबा इन 73 को बोलते हैं तलाता सबाइन 74 को बोलते हैं अर्बा सबाइन 75 को बोलते हैं खमसा सबाइन दोस्तों आप लोग के लिए मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ आप लोग के लिए मैं वीडियो खोच-खोच किलाता रहता हूँ तो प्लीज इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा ज़्यादा लाइक कीजिए, सबस्क्राइब भले नहीं कीजिए मेरे चैनल को, लेकिन इस वीडियो को प्लीज आप अपने तरफ से लाइक कीजिए, इस वीडियो मैंने बहुत मेहनत किया है, सारा word लिखने में और सारा word चूनने में कहां से कहां से word लिका निकाल के मैं लिखता रहता हूँ तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप लोग से 76 को बोलते हैं सिता सबाइन 77 को बोलते हैं सबा सबाइन 78 को बोलते हैं तमानिया सबाइन 89 को बोलते हैं तिसा सबाइन 80 को बोलते हैं तमानी एक्यासी को बोलते हैं वाहित तमानी बिरासी को बोलते हैं इतने तमानी तिरासी को बोलते हैं तलात तमानी चुरासी को बोलते हैं 85 को बोलते हैं 50 तमानीन दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें 100 तक गिंती देख कर जाएं सीख के जाएं 86 को अर्विम बोलते हैं सिता तमानीन 87 को अर्विम बोलते हैं सबा तमानीन 88 को अर्विम बोलते हैं तमानीन नबे को अर्विम बोलते हैं तिसएइन, एक्यानबे को अर्विम बोलते हैं वाहिद तिसएइन, बानबे को अर्विम बोलते हैं इतना इन तिसएइन, तिरानबे को अर्विम बोलते हैं तलाता तिसाइन, चुरानबे को अर्विम बोलते हैं अर्बा तिसाइन, पंचानबे क को अर्विम बोलते हैं तिसा तिसाइन हंड्रेट को अर्विम बोलते हैं मिया सो को अर्विम बोलते हैं मिया दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगे वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक मेरे चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन जरु को बोलते हैं रो क्या को बोलते हैं एस हां को बोलते हैं आओ को बोलते हैं ताल यह यह को बोलते हैं नहीं को बोलते हैं ला और माफी भी बोलते हैं उसको लई नहीं बोलते हैं काम को बोलते हैं सुगल और सवी सवी का मतल़ होता है करना पहला वर्ड है खाना को बोलते हैं अ समान उठाओ सेल हादा। है लिंधा समान इस समान केुछ ले में समान उठाओ बाहर और्रात कूड़ा उठाओ बाहर फेक masihских सेल जिवाला कित्ता बार्रा कूड़ां उठाओ बाहर फेक में साईल है कर देड़ आबा कर देना hop